इंग्लिश सीखने के लिए छोटे छोटे वर्ड जो सबको पता है लेकिन रिवाइस नहीं कर पाते हैं आज से हम इंग्लिश आपको बताएंगे आई में यू तुम या आप वी हम दे वे देट वहा इट कोई भी निर्जीव वस्तु के लिए या कोई भी निर्जीव के लिए ओके सी वहा लड़की ही वहा लड़का अब हम आई का यूज करना स्टार्ट करएंगे मैं खाता हूं आई इट मैं सोता हूं आई स्लिप मैं रोता हूं आई वीप मैं जाता हूं आई गो मैं आता हूं आई कम मैं नाचता हूं आई डांस मैं पीता हूं आई ड्रिंक मैं नहता मैं देखता हूँ I watch I शब्द लड़का और लड़की दोनों के लिए यूज करते हैं जब हम बोलेंगे मैं जाता हूँ या मैं जाती हूँ तो उसके लिए same word यूज होगा I go मैं आता हूँ या मैं आती हूँ I come मैं नासता हूँ या मैं नासती हूँ I dance मैं पीता हूँ या मैं पीती हूँ I drink मैं नाहता हूँ या मैं नाहती हूँ I bath मैं देखता हूँ I watch कल हम सिखेंगे यू से word बनाना इसी में हम यू से भी word बना सकते हैं मैं खाता हूँ कि जगे तुम खाते हो you eat तुम सोते हो you sleep तुम रोते हो you weep तुम जाते हो you go, तुम आते हो you come, तुम नासते हो you dance, तुम पीते हो you drink, तुम नाते हो you bat, तुम देखते हो you watch ऐसे ही वर्डों से English use कर सकते हैं, यहां में के जगे आप you use कीजिए, उसके बाद we use कीजिए, उसके बाद they use कीजिए, उसके बाद that use कीजिए, उसके बाद she use कीजिए, उसके बाद आप he use कीजिए, यह वर्ड के सामने यह जो वर्ड मैं बताई हूँ, इसी को आप जोडते ज चाहिए और इंग्लिश कोशिस कीजिए इंग्लिश बोलने की थैंक्यू मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और मेरे चैनल में बने रहे थैंक्यू चेतना रोहिद वर्ड में आप सब का हमेशा सौगत रहेगा आइकन बेल दवाना ना भूले ताकि मेरे वीडियो आपको मिलते रहे